अस्सलाम अलेकुम बच्चों आज हम तारोस रिवार्ड लेशन परने जा रहे हैं यह लेशन का जो नाम है तारोस रिवार्ड इसे हम समझेंगे तारो मतलब एक आदमी का नाम है और रिवार्ड मतलब इनाम है बेटे अब तारो क्या इनाम हासिल करने वाला है और किस तरह से तारों को इनाम मिलने वाला है इसके बारे में इस कहानी में जानने की कोशिश करेंगे उससे पहले यह जो वर्ड है साके इसकी मीनिंग भी जान लेना हमारे लिए जरूरी है साके मतलब अपापुलर जपनिस ड्रिंग यह एक जपनिस ड्रिंग है बच्चों इसे बहुत सारे लोग जपान में कंजियूम करते हैं चलिए बच्चों अभी स्टोरी के तरफ हम आगे बढ़ते हैं तारो एक उटकटर था बच्चों यह हिल साइट में एक छोटी सी जोपड़ी में अपने माबाप के साथ रहा करता था जैसे कि मैंने कहा था एक उटकटर था उटकटर मतलब लकड़ार लकड़ी काटने वाले को उटकटर कहते हैं यह बहुत ही महनती था हार्ड वर्किंग था लेकिन बहुत कम पैसे कमाता था क्यूंकि जो वुटकटर्स होते हैं उनको बहुत कम पैसे मिलते हैं बचों बहुत सारी महनत करने के बावजुद भी वो ज्यादा पैसा कमा नहीं पाते लेकिन तारो जो है अपने माबाप को अक्सर खुश देखना चाहता था और सब कुछ अपने माबाप को देना चाहता था अईशो आराम की जिन्दगी उनको देना चाहता था एक दिन ऐसा होता है बच्चों तारो अपनी जोपड़ी में अपने बुड़े माबाप के साथ बैठा हुआ होता है और अचानक बहुत ही तेजी से हवा चलने लगती है यह जो जोपड़ी के दरारों में से, क्रैक में से जोपड़ी की अंदर भी वो सर्द हवा पहुन जाती है और उस सर्द हवा से तारो के जो पेरेंट्स हैं माबाप हैं उनको बहुत तकलीफ होती है जो तारो के जो फादर हैं वो ये कहते हैं काश मेरे पास अब साके होता तो उसे पी कर अपने बदन को मैं गर्म रखता तो इस बात को तारो सुनना ही था बच्चों तारो बहुत साड फील करता है बहुत ही दुखी हो जाता है क्यूंकि साके एक expensive drink है बहुत ही महंगी drink है उसे खरीदने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए लेकिन तारो के पास इतना सारा पैसा नहीं है कि वो बाजार जाकर तारो अपने फादर के लिए खरीद कर लाए तो तारो के पास साखे खरीदने जितना पैसा नहीं है तो वो सोचने में लग जाता है बच्चों करें तो अब क्या करें तो उसे एक idea आता है चलो पहले से ज्यादा हम महनत करते हैं ज्यादा लकडियां काडते हैं और बाजार में बेचकर ज्यादा पैसे हम कमाते हैं तो ऐसे सोच कर वो अगले दिन सुबह वक्त से पहले जग जाता है बच्चों जग कर सीधे अपने जो भी सामान होते हैं कुलहाडी हो गई या रसी या दूसरे कोई भी आवजार हो गई लकडियां काटने के उसे उठाकर सीधे जंगल के तरफ रवाना हो जाता है जंगल जाते ही वो तेजी के साथ लक्रियांग काटने लगता है बच्चों क्योंकि उसे ज्यादा लक्रियांग काटना है और ज्यादा पैसा कमाना है तो इस वजे से तेजी के साथ लक्रियांग काटता जा रहा है तारो और जो आस्मान में जो है स्काई में सूरज भी निकलाता है इस सोजे से बहुत गर्मी होने लगती है तारो को अब उसके बदन से पसीना भी बहने लगता है और उसका मुह जो है सूख जाता है बहुत प्यास लगने लगती है तारो को इतने में एक हलकी सी आवाज तारो के कानून तक पहुंचती है बच्चों ये किसकी आवाज है ये पानी के बहने की आवाज तारो के कानून तक पहुंचती है तारो इससे पहले ऐसी आवाज कभी नहीं सुना होता है बच्चों क्योंकि उस इलाखे में पानी कहीं भी नहीं बहरा होता है फिर भी जो है उस आवास की तरफ तारो धीरे धीरे दाउडने लगता है थोड़ी दूरी के बाद जो है तारो क्या देखता है एक जरना बहरा है उसके आखों के सामने तो तारो को प्यास लगी होती है तो अपने प्यास बुजाने के लिए जरने के पास जाता है और अपने हाथों को इस तरह से बना कर पानी लेकर अपने मुख में डालने लगता है पीने लगता है पानी तब तारों कन्फूजड हो जाता है बच्चों थोड़ी एक दो तीन घुट पीने के बाद तारो को ये रियलाइज होता है कि वो पानी नहीं पी रहा है लेकिन वो साके पी रहा है वो जो जर्ना था जर्ने से पानी नहीं बह रहा है लेकिन साके बह रहा है वो सारा जर्ना था वो साके का जर्ना था बच्चो तारो बहुत खुश हो जाता है और अपने पास एक मटकी भी होती है उस मटकी में साके भर लेता है सीधे घर ले आता है साके अपने फादर को देता है और तारो के फादर बहुत ही खुशी से उस साके को पीते हैं पीने के बाद बहुत ही अच्छा महसुस करने लगते हैं तंदुरिस्ट महसुस करने लगते हैं और यह जो तारो के फादर हैं खुशी से घर के बीच में नाचने लगते हैं डांस करने लगते हैं तो बच्चों फाइनली जो है तारो अपने फादर को साके पिला पाया लेकि करें तब तक जो है वीडियो दुबारा वाच करें बार-बार वाच करें लाइक और सब्सक्रेब करना मत भूलें जाक अल्लाइब